हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। सबसे पहले आप सभी को चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हिंदू नववर्ष की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी के साथ में स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत सारे लोगों को airdrop मिला है ARB का, Arbitrum का। साथ ही यहाँ पे सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्राइस कितना जाएगा जिससे उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। बहुत सारे लोगों को नहीं मिला है तो वो डिप बाय करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आपको दोनों ही लेवल्स बताने वाले हैं कि लिस्टिंग के बाद, क्योंकि लिस्टिंग उसकी कल होने वाली है, बहुत सारे बड़े-बड़े एक्सचेंजेस में आ रहा है, तो यहाँ पे आप जिस भी EXCHANGE में यहाँ पे आ, आ, सेल करना चाहें वहाँ पे सेल कर सकते हैं, पर कितना क्या प्राइस जा सकता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। दो डॉलर जाएगा, पाँच डॉलर जाएगा या फिर दस डॉलर जाएगा। अगर इतना जाता है तो आप माला माल हो सकते हैं इस नए वर्ष में। साथ ही यहाँ पे Dip Buy Level भी बताएंगे, जिससे आप जो है अगर आपने आपको airdrop नहीं मिला है तो आप इसे डिप में बाय कर सके, जैसे हमने जीपीटी के बारे में बताया था, क्योंकि इसकी जो हाइप है वो अभी बहुत ज़्यादा है और लोग इसे डिप में बाय करने की कोशिश करेंगे और आगे चल के अच्छा रिटर्न भी ये दे सकता है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा, जिससे आपको ऐसे वीडियोज़ देखने को मिलता रहे और आप बहुत ही अच्छा क्रिप्टो में प्रॉफिट कर पाएँ। थोड़ा बहुत बीटीसी अभी अगर आप देखा जाए तो यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार के आसपास चल रहा है। आज एफओएमसी की मीटिंग भी है तो उसका नेक्स्ट वीडियो जल्दी लेके आऊँगा, क्या हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके बारे में बताएंगे, पर आज के इस वीडियो में बताएंगे सिर्फ और सिर्फ Arbitrum के बारे में। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पे airdrop मिला है और यहाँ पे कुछ कुछ टास्क करने थे जिसके एवज में यहाँ पे airdrop मिला है। पॉइंट्स यहाँ पे बेसिकली आपको अर्न करने थे। अगर आपको आपने तीन या उससे कम जो है पॉइंट अर्न किए हैं, तीन मिनिमम आपको करना था, तीन से अगर कम किए हैं तो नहीं एलिजिबल थे, तीन से ऊपर किए हैं या तीन किए हैं तो यहाँ पे मिनिमम 1250 जो टोकन है वो आपको मिले हैं। 1250 से लेके 10,000 टोकन तक यहाँ पे मिले हैं। मतलब अगर एक डॉलर भी इसका प्राइस गया तो आपके झोली में 1250 डॉलर तो आने श्योर हैं। पर मैं आपको कहूँगा कि देखो आपको अभी सेल नहीं करना है, बहुत जल्दबाजी में सेल नहीं करना, क्योंकि आगे चल के जाएगा। अगर यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले लें ओपी का, तो ओपी में आप लोगों ने देखा ही है ओपी कितना बढ़िया यहाँ पे पंप किया है। हमने ओपी का जो चार्ट है वो भी आपके साथ में शेयर किया था, Dip Buy Level शेयर किया था और उसके बाद में वो बहुत बढ़िया पंप भी हुआ था। यहाँ पे अगर आप ओपी का चार्ट देखो तो ओपी हमने जब यहाँ पे डंप किया था तब हमने आपको ये वाला लेवल एक लगभग दिया था ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो सेंट के करीब में। हालांकि उसके नीचे भी गया था, पर देखो फाइव फिफ्टी सेंट तक आ गया था और वहाँ से जब इसने ग्रोथ पकड़ी है तो फिर बहुत ही तगड़ा वापस से पंप किया था, फिर वापस लगभग नीचे की ओर आया सिक्सटी सेवन सेवेंटी सेंट के करीब में, और वहाँ से फिर अगर आप देखोगे तो इसने फिर बहुत ही बढ़िया पंप किया है, लगभग यहाँ पे थ्री फोर एक्स तक चला गया है। ठीक है, तो यहाँ पे जिस तरीके से ओपी की हाइप है उस तरीके से यहाँ पे Arbitrum की भी हाइप काफ़ी अच्छी है और उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे डिप में बाय करके भी चलना चाहिए और मैं कहूँगा कि होल्ड करके भी चलना चाहिए।
अगर आप लिस्टिंग के टाइम पे सेल करना चाहते हैं तो ये स्ट्रेटजी बना सकते हैं कि आप हाई पे सेल करें और डिप में डेफिनेटली बाय करें, उसे मिस ना करें, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि Arbitrum में यहाँ पे कितनी सप्लाई है, कितना क्या यहाँ पे मिलने वाला है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो airdrop मिला है वो है लगभग यहाँ पे 11.62% के आसपास में, और थोड़ा बहुत और सप्लाई है, कुछ अनलॉक होने वाले हैं टोकन इन्वेस्टर्स के या कुछ थोड़े बहुत और होंगे, तो सप्लाई लगभग 12.75 समथिंग के आसपास में शायद अनलॉक होने वाली है और ये मार्केट में आएंगे। 1.162 बिलियन जो है airdrop में यहाँ पे लोगों को मिले हैं, तो ये तो डेफिनेटली आने वाले हैं, 100% अनलॉक होने वाले हैं। क्लेमिंग के लिए यहाँ पे अगर आपने आ, कुछ भी यहाँ पे टास्क परफॉर्म किया है तो डेफिनेटली आप क्लेम कर सकते हैं। वन डे सेवन आवर अभी यहाँ पे रिमेनिंग है, ठीक है। तो ये क्लेम करने की वेबसाइट है, इसी पे जाइएगा। बहुत सारे स्कैम वेबसाइट जो है यहाँ पे ला रहे हैं, इवन Twitter पे मुझे बहुत सारे लोग टैग भी कर रहे हैं ऐसी फेक वेबसाइट्स को, तो उस पर आपको नहीं फंसना है। बहुत सारे लोग जो है फेक वेबसाइट बना के आपको क्लेम करने के लिए वहाँ पे आपका प्रोसेस करवाएंगे और ऐसे में आपका जो वॉलेट है वो हैक हो सकता है, तो उस चीज़ से आपको बचना है। यही वेबसाइट है, इसी वेबसाइट पे जाके क्लेम करना है। आप चाहो तो लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप कर लीजिएगा। अगर आपको मिला है तो बहुत अच्छा रहेगा यहाँ पे। बाकी यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ें तो देखो यहाँ पे जो टोटल सप्लाई है इसकी जो है वो 10 बिलियन के आसपास में होने वाली है। इन्फ्लेशन मैक्स 2% ईयर रहने वाला है और यहाँ पे स्नैपशॉट टाइमिंग वो सब आप यहाँ पे देख लीजिएगा। जो मेन चीज़ है उसके ऊपर यहाँ पे चलते हैं। ये है देखो Arbitrum का अभी वेबसाइट पे यहाँ पे कॉइन मार्केट कैप पे IOU चल रहा है। IOU का मतलब आप समझ रहे हो, IOU जिस तरीके से पाई का चल रहा था आपने देखा होगा, पाई यहाँ पे अभी किसी EXCHANGE पे लिस्ट भी नहीं हुआ, पर यहाँ पे पाई को लिस्ट कर दिया गया। यहाँ पे जिस तरीके से देख रहे थे यहाँ पे ये IOU है, एक समय ये 300-400 डॉलर भी चला गया था। तो ये सब फेक है, है ना, इसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। आप यहाँ पे जाके Arbitrum बाय मत करिएगा, अदरवाइज आप फंस जाएंगे। 7.71 डॉलर चल रहा है, बहुत ही हाई पे है, 62% वॉल्यूम अभी डाउन है, पर फिर भी यहाँ पे बहुत ऊपर चल रहा है। हॉटबेट हॉटबेट हो गया, XT.com हो गया, इन्होंने लिस्ट भी कर दिया, ठीक है। तो ये फेक है, जब यहाँ पे रियलिटी में लिस्ट हो जाए ना तब यहाँ पे आपको बाय करना है। ये टोटली फेक है, तो इसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। यहाँ पे अगर बात की जाए इसके कॉम्पिटिटर की, मतलब इसी के जैसे मिलते जुलते प्रोजेक्ट की जिससे लोग कंपेयर कर रहे हैं, तो वो है यहाँ पे ऑप्टिमिज्म, साथ ही यहाँ पे पॉलीगन। तो ऑप्टिमिज्म का अगर देखा जाए तो ये चल रहा है अभी 2.60 डॉलर के करीब में, हालांकि सप्लाई थोड़ा सा इससे कम है। पर यहाँ पे पॉलीगन की बात की जाए तो पॉलीगन देखो रैंक 9 पे चल रहा है और 10 बिलियन की सप्लाई है, लगभग 8 बिलियन के आसपास में मार्केट में आ चुकी है। पर उसके हिसाब से यहाँ पे Arbitrum में इतनी ज़्यादा सप्लाई नहीं आने वाली है, तो हो सकता है कि प्राइस थोड़ा अच्छा पंप करे स्टार्टिंग में। जो उम्मीद है कि यहाँ पे हो सकता है हम जैसे EXCHANGE में लिस्ट होते ही फाइव डॉलर तक का स्पाइक देखें, पर वापस से जो प्राइस है वो सेटल होगा एक से दो डॉलर के आसपास में। तो इसी के आसपास में अगर आप चाहें थोड़ा बहुत सेल करके वापस से डिप में बाय करने की कोशिश करिएगा, जैसे आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा, डिप में बाय भी हो जाएगा, थोड़ा बहुत आपको प्रॉफिट भी मिल जाएगा और आपको एक अच्छा रिटर्न भी मिलेगा। जैसे हमने आपको बताया था जीपीटी में, जीपीटी भी आपने देखा होगा 195% के आसपास में पंप हो गया था जब हमने दिया था उसके Dip Buy Level से। अब चलिए बात करते हैं यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, जो कि है प्राइस प्रेडिक्शन, कितना जा सकता है, कितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो यहाँ पे एक Twitter हैंडल है the modest thief, इन्होंने एक पूरा कैलकुलेशन किया है जहाँ पे इनके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो 12.75 जो परसेंटेज सप्लाई है वो यहाँ पे सर्कुलेटिंग सप्लाई इनिशियली होने वाली है। और यहाँ पे अगर देखा जाए जो एफडीवी है यहाँ पे, तो Arbitrum, ओपी और मैटिक की लगभग यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे होने वाली है। और यहाँ पे सेम जैसा कैलकुलेशन जिस तरीके से यहाँ पे है ओपी और मैटिक का, वैसा ही कैलकुलेशन यहाँ पे इनका निकाला गया है। एआरबी का यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल वैल्यू लॉक कितनी है, है ना, इसमें सर्कुलेटिंग कितने टोकन होने वाले हैं, मार्केट कैप क्या हो सकती है उसके हिसाब से, एफडीवी क्या हो सकती है, मैक्स सप्लाई क्या हो सकती है, मैक्स सप्लाई तो इसकी टेन बिलियन है दोनों की और इसकी इतनी है। एफडीवी यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये 17 बिलियन के आसपास में बता रहे हैं। तो 17 बिलियन तक अगर मार्केट कैप जाती है, फुली डायल्यूटेड वैल्यू जो है अगर इतनी जाती है, तो इसका जो टोकन प्राइस है यहाँ पे अभी के टाइम पे देखा जाए तो मैटिक का 1.12 है, ओपी का 2.42 है और ऐसे में एआरबी का जा सकता है 1.74। तो ये इनका यहाँ पे प्रेडिक्शन है। साथ ही एक दो और कैलकुलेशन है यहाँ पे, अगर यहाँ पे देखा जाए तो अगर यही जो इन्होंने दूसरे Twitter हैंडल हैं इन्होंने यहाँ पे कैलकुलेट किया है वो है अगर यहाँ पे 14 बिलियन के आसपास में अगर फुली डायल्यूटेड वैल्यू जाती है तो ये आ, आ सकता है 1.39, मतलब 1.40 डॉलर के करीब में। साथ ही एक और यहाँ पे Twitter हैंडल है जिन्होंने यहाँ पे बताया है कि अगर इस तरीके से होता है, है ना, यहाँ पे अगर आप देखो hypothetical market cap of Arbitrum versus circulating supply of ARB, तो उसके हिसाब से जो इसका प्राइस है सेटल हो सकता है 0.80 से, ठीक है। तो यहाँ पे दो तीन लोगों का हमने यहाँ पे एनालिसिस देखा और इनके अकॉर्डिंग एक का कहना है कि 1.74 जाएगा, एक का कहना है 1.40 जाएगा और एक का कहना है कि 0.80 सेंट जाएगा। तो यहाँ पे देखो हम ये मान के चलते हैं, हमारा जो कैलकुलेशन है वो ये कहता है कि हम एटलीस्ट जो है एक डॉलर से दो डॉलर के आसपास में जब प्राइस सेटल होगा उस समय जा सकते हैं, क्योंकि देखो जब जैसे ही यहाँ पे EXCHANGE में लिस्ट होता है तो उस समय तो प्राइस पंप होता है, आप सभी को पता है बहुत तेज़ी से पंप होगा, हो सकता है पाँच दस डॉलर भी टेस्ट कर जाए, पर उसके बाद में जब प्राइस सेटल होना स्टार्ट करता है, सभी एक्सचेंजेस का बराबर होता है, तो उस समय एक डॉलर से लेके दो डॉलर के आसपास ही मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। एग्जैक्ट फिगर मैं नहीं बता सकता, पर हाँ फिर भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि डेढ़ डॉलर तक तो यहाँ पे सेटल होना चाहिए, बहुत ज़्यादा सेलिंग अगर प्रेशर नहीं आता है, अदरवाइज़ हम एक डॉलर से लेके one point five zero dollar के आसपास ही रहेंगे। और अगर बाइंग लेवल की बात की जाए तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि वही 0.80 जो यहाँ पे प्राइस बताया जा रहा है उतना आए या उसके नीचे आए, 50 सेंट से लेके 80 सेंट के आसपास में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ Dip Buy Level का। तो यहाँ पे बाय करना मेरे हिसाब से बहुत अच्छा रहेगा। आगे चल के Arbitrum का यूज़ केस भी बहुत ज़्यादा है और अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो वैल्यू लॉक्ड है वो भी बहुत ज़्यादा है, यूज़ केस भी इसका बहुत ज़्यादा है। तो आगे चल के इसका प्राइस डेफिनेटली आगे चल के ढाई डॉलर पाँच डॉलर तक जा सकता है, पर आपको डिप में बाय करना मिस नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें लिस्टिंग के टाइम कितना जा सकता है, तो मेरा अनुमान है एक डॉलर से लेके दो डॉलर के आसपास में आपको सेल करना चाहिए। अगर इसके ऊपर चला जाता है तो फिर बहुत ही बढ़िया है, फिर तो फिर माला माल हो गए आप, अच्छा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। और अगर नहीं जाता है तो एटलीस्ट जो है आप डेढ़ डॉलर के आसपास में या एक डॉलर के आसपास में जो भी प्राइस मिलता है उस पर जो सेटल होता है उसके हिसाब से आप सेल करने की कोशिश करिए। डिप में बाय करना है तो आधा डॉलर से लेके 80 सेंट के आसपास में ट्राई करिए बाय करने का, दो तीन पार्ट में बाय करिएगा, जैसे हमने आपको जीपीटी में बताया था, उसके बाद जीपीटी आपने देखा कितना बढ़िया गया है। तो यहाँ पे इन्हीं लेवल्स पे आपको ट्राई करना है और मेरे हिसाब से इन्हीं लेवल्स पे ये जाके सेटल होने वाला है। और उसके बाद में जैसा जिस तरीके से ऑप्टिमिज्म यहाँ पे पंप हुआ था उस तरीके से यहाँ पे हमें Arbitrum में भी पंप देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे देखो तो Arbitrum भी यहाँ ऑप्टिमिज्म अगर आप देखो यहाँ पे लगभग 40 सेंट के करीब में आके और यहाँ पे फोर एक्स तक पंप हो गया था। तो ऐसा केस यहाँ पे Arbitrum में भी देखने को आपको मिलेगा। बस यही है कि आपको डिप में बाय करके चलना पड़ेगा। 50 सेंट से लेके 80 सेंट के आसपास में Dip Buy Level में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पे जब लिस्ट होगा उसके बाद में आपको डेफिनेटली मैं बताऊंगा। उसके लिए आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, Twitter पे फॉलो कर लीजिएगा, जैसे आपको अपडेट मिलती रहे, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.